नमस्कार साथियों, जय हिंद। सभी अभ्यर्थियों को मेरा नमस्कार। मैं प्राध्यापक शांतिलाल विश्नोई आपके लिए हिंदी व्याकरण अभ्यास पत्र सात लेकर हाजिर हूँ, जिसमें हम पढ़ रहे हैं वर्ण विचार। तो इससे पहले छह अभ्यास पत्र अपलोड हो चुके हैं, तो आप सभी उनको भी देखें। इस अभ्यास पत्र को भी आप पूर्ण देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अभ्यास पत्र। और पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर, कौन से स्वर अर्ध स्वर की श्रेणी में आते हैं? कौन से वर्ण अर्ध स्वर की श्रेणी में आते हैं? तो कौन से वर्ण अर्ध स्वर की श्रेणी में आते हैं? तो इसका सही उत्तर है स, य और व। प्रश्न नंबर दो, हिंदी वर्णमाला में संयुक्त व्यंजनों का सही समूह कौन सा है? तो इसमें स, त्र, ज्ञ और स्र ये सही समूह है और इसका सही आंसर है वो है अ। तो अ इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर तीन है, स स स और ह किस श्रेणी के वर्ण हैं और इनको व्यंजन कहा जाता है? इनको उष्म व्यंजन कहा जाता है, इनको कहा जाता है उष्म व्यंजन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है वो है आपके अ, उष्म व्यंजन। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से किन वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है? अंतस्थ, अंतस्थ साथियों कहा जाता है य, र, ल और व, इनको अंतस्थ कहा जाता है। स स, ह को उष्म कहा जाता है। क, च, ट, त, प इनको वर्ग कहा जाता है। तो इसका सही आंसर अ। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त स्वर नहीं है? संयुक्त स्वर मतलब दो स्वरों के योग से बना हुआ स्वर नहीं है। तो इसका सही उत्तर है वो है आपके स यानी ई। ई है वो संयुक्त स्वर नहीं है। प्रश्न नंबर छह आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किन वर्णों को अयोगवाह वर्ण भी कहा जाता है? अयोगवाह वर्ण है वो किन वर्णों को कहा जाता है? तो साथियों इसका सही आंसर होगा ब यानी अंग और अह, इनको अयोगवाह वर्ण भी कहा जाता है, अंग और अह। प्रश्न नंबर सात आपकी स्क्रीन पर, हिंदी वर्णमाला में अंतस्थ वर्णों की कुल संख्या कितनी होती है? तो अंतस्थ वर्णों की कुल संख्या होती है चार, य, र, ल और व। इनको संस्कृत में बोला जाता है य, व, र और ल। तो यहाँ पर साथियों अ ऑप्शन बिल्कुल सही है, सही उत्तर है चार। प्रश्न नंबर आठ आपकी स्क्रीन पर, हिंदी वर्णमाला में उष्म व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो साथियों उष्म व्यंजनों की संख्या भी होती है चार, स, स, स और ह, तो यहाँ पर चार उष्म व्यंजन। साथियों एक याद रखने का तरीका है, अंतस्थ भी चार, उष्म भी चार और संयुक्त व्यंजन भी चार, तो इसका सही आंसर चार। प्रश्न नंबर नौ आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असंगत है? क और स से स बना है सही है, त और र से त्र बना है सही है, ज और य से ज्ञ बना है सही है। द ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ग और य से ज्ञ नहीं बनता है, ज और य से ज्ञ बनता है, तो इसका जो असंगत विकल्प है वो है द। तो द विकल्प बिल्कुल असंगत है क्योंकि ग और य से ज्ञ नहीं बनता। प्रश्न नंबर दस और आखिरी प्रश्न, वे स्वर जिनका उच्चारण स्वतंत्र होता है क्या कहलाते हैं? तो वे वर्ण जिनका उच्चारण स्वतंत्र होता है उन्हें साथियों स्वर कहते हैं, क्योंकि स्वरों के उच्चारण के लिए किसी की सहायता नहीं ली जाती, जबकि जो व्यंजन होते हैं उनके उच्चारण के लिए स्वर की सहायता ली जाती है। तो साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वो होगा ए। तो साथियों कैसी लग रही है प्रश्नोत्तरी, जरूर आप कमेंट करें, वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे किसी और प्रश्नोत्तरी के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।